नमस्कार दोस्तों पीशेसफ़ार साला में आप सवी का स्वागत है दोस्तों यह सामाजे विग्ञान का एक एसमा भाग है एक एसमा भाग है इसके पहले 20 वीडियो आप लोगों को मिल चुके हैं जितने भी प्रशन में बता रहा हूं यह सभी महत्पूर है यह सभी रामबा तुद देख रहे हैं यह PDF है पीशेश फार्ट साला का अपना PDF है और यह जो सीरीज है बहुत ही महत्पूर्ण है यह बहुत ही महत्पूरूत प्रश्ण है लगातार 10-15 वर्सके जो भी प्रश्ण आये हुए है वह सभी प्रश्ण इसमें समाहित किए गये हैं और सभी महत्प बनाईए आप इसमें बार सो पचास प्रशन है राम बार्जू हमेसा आते ही आते हैं अब यह भारती समिनास सभा की पहली बैठक कब होई थी यह 9 दिसंबर 1946 होई थी अब यह बहुत से लोग नहीं जानते हैं देखिए यही सब चुनिंदा प्रशन है देखिए हिस्ट्री अ कोई भी टॉपिक कोई भी सब्जेक्ट हो चाहे हिस्टी हो जोगर्फी हो पॉलिटी हो एकोनॉमी हो कोई भी सब्जेक्ट हो हर सब्जेक्ट में केवल 1000 प्रशन ऐसे महत्यपूर होते हैं जो घुमा फिरा कर हमेसा आते ही रहते हैं अगर उन 1000 प्रशनों पर अगर आपने पकड मजबूत बना लिया है तो मान लेजिए परिच्छा में अगर 10 प्रशन उस सब्जेट के आते हैं तो 10 में से 7-8 आप करके ही आएंगे तो कम से कम इतना आप तोक तैयारी करिए ये 1250 प्रशन की स्रीज है ये किसमा भागया ये सिदे प्रशनों पे आते हैं पहला प्रशन है भारती समिधान सबा की पहली बैठक कब हुई थी तो यह हुई थी 9 दिसंबर 1946 को 9 दिसंबर 1946 को प्रश्च नमबर 2 शमिधान सभा का अस्थाई अधच कौन होता है तो डांक्टर राजिन्दा प्रसाद शमिधान सभा का अस्थाई अधच कौन था यह पूछ रहा है तो डांक्टर राजिन्दा प्रसाद थे प्रश्च नमबर 3 परश्ण नमर चार देखे समिधान सभा की प्रारूप समित की अधर्श कौन थे डाक्टर भीमराव मिटकर परश्ण नमर पांच समिधान सभा का ऑपचारिक रूप से प्रतिपादन किष ने किया था तो वह M&Rai ने किये थे M&Rai किये थे M&Rai प्रश्ण नमबर 6 भारत में समिधान सबा का गठित करने का आधार क्या था? Cabinet Mission योजना थी जो 1946 में आई थी प्रश्ण नमबर 7 समिधान के गठन की मांग सरवपर्थम 1895 में किस ब्यक्ति ने किया था? तो बाल गंगादर तिलक ने किये थे लोकमान बाल गंगादर तिलक 1895 में मांग किये थे कि समिधान का गठन होना चाहिए प्रश्ण नमबर 8 देखिए समिधान सबा में देशी रियासतों की संचा कितने थी? समिधान सबा जो थी उसमें देशी रियासत जो थे वह कितने थे? तो देशी रियासत जो थे वह सत्तर थे प्रश्न नौ देखे समिधान सभा में किस देशी रियासत के प्रतिनदी ने भाग नहीं लिया हैदराबाद हैदराबाद ने भाग नहीं लिया प्रश्न दस देखे बियार अम्बेटकर कहां के समिधान सभा में निर्वाचित हुए थे बंगाल से भीमराव अम्बेटकर बंगाल के समिधान सभा से निर्वाचित हुए थे प्रश्न ग्यारा समिधान सभा का समयधानिक सलाकार किसे निर्वाचित किया गया समिधान सभा का समयधानिक सलाकार बी एन राव को नियुत किया गया प्रश्न बारह समिधान सभा की प्रारूप समिध का अगठन हुआ कब हुआ था 29 सगस्ट 1947 को समिधान सभा की प्रारूप समिध का अगठन हुआ था 29 सगस्ट 1947 को समिधान की प्रागू समित के समच प्रस्तावना का प्रस्ताव किशने रखा था तो पंडित जुहालाल नहरू रखे थे समिधान सभाकी रचना हे तो समिधान का विचार सरोपर्थम किशने प्रस्तुत किया था यह सब को नजरनदाज मत करिए आप लोग यह कुल 1250 प्रस्ताव की शिरीष है इस पर कम से मैं यह नहीं कह रहा हूं यह परयाप था यह पढ़कर आप पूरा कलेक्टर बन जायेंगे मैं यह नहीं कह रहा हूं लेकिन यह आना ही चाहिए आप लोग को इसलिए मैं कह रहा हू अगर यह सब आगर आप लोग जानते हैं तो समझे अगर हिष्टि जोगर्फी पॉलिटी के जितने भी प्रशन आएंगे चाहे यूपी टेट हो चाहे सी टेट हो चाहे फिर यूपी टेट हो या सी टेट हो या फिर सिच्छक भरती परिच्छा हो उन्ह सब को समीधान को बनाने में कितना समय लका था दो वर्स किअरा महीना 18 दिन प्रशन 17 समीधान में कितने अनुछ समिधान में 444 नुच्छेद हैं देखिए बाद में कुछ नुच्छेद इसमें जोड़े गए इसलिए 444 नुच्छेद होते हैं लेकिन मूल नुच्छेद जो थे समाहित किया गया है तो 305 नुच्छेद हैं प्रशन 18 देखेगा समिधान में कितने अध्या हैं बतलब कितने भाग हैं तो समिधान में 22 भाग हैं 22 भाग हैं, प्रश्ण 19, समिधान सभा में कितनी अनसूचियां हैं, समिधान सभा में 12 अनसूचियां हैं, समिधान सभा का चुनाव किस आधार पर हुआ था, शमिधान सभा का चुनाव हुआ था, उसमें समिधान सभा में बहुत सारे सदस्य थे, वक्की साधार पर हुआ था, तो वह वर्गी मताधिकार पर हुआ था, मतलब 10 लाग की आवादी पर एक समिधान सभा सदस्य का चुनाव हुआ था, तो वर्गी मताधिकार पर, मतलब इस